जय हिंद दोस्तों, 80 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। अच्छी सड़कों को विकास के एक मानक के तौर पर देखा जाता है, लेकिन इनका इस्तेमाल करने वाले लोग अगर सफ़र के सलीके और कायदों को ताक पर रखते हैं, उसका नतीजा कभी भी सुखद नहीं हो सकता। आए दिन इस मसले पर अध्ययनों में यह बताया जाता रहा है कि बहुत मामूली लापरवाही की वजह से होने वाली दुर्घटनाओं में जिस पैमाने पर लोगों की जान चली जाती है, वह चिंता की बात है। लेकिन ऐसा लगता है कि ये आंकड़े ना सरकार को ज़्यादा चिंतित करते हैं, ना लोग इससे सबक लेते हैं। बेहद अफसोसजनक यह भी है कि इस तरह के हादसों में ना केवल वयस्क लोगों की जान जा रही है, बल्कि उनके साथ सफ़र करने वाले बच्चे भी नाहक ही जान गंवा बैठते हैं। अंदाज़ा इससे लगाया जा सकता है कि अकेले दिल्ली में पिछले तीन साल में एक से सत्रह वर्ष तक की उम्र वाले एक सौ इकसठ बच्चों की जान चली गई। अब यह एक सामान्य निष्कर्ष है कि इस तरह के हादसों में जितने लोगों की मौत होती है, उनमें से ज़्यादातर की जान सिर्फ कुछ सावधानी के ज़रिए बचाई जा सकती है। लेकिन इस मामले में बरती जाने वाली बहुस्तरीय कोताही के चलते अव्वल तो हादसों की रफ्तार पर रोक नहीं लग पा रही है और ना ही इसमें मरने वालों को बचाया जा पाता है।
यह छिपा नहीं है कि वाहनों के आपस में टकरा जाने और उसमें किसी के बुरी तरह घायल होने में सबसे बड़े कारकों में यातायात नियमों का पालन नहीं करना, निर्धारित से ज़्यादा तेज़ रफ्तार से गाड़ी चलाना, हेलमेट और अन्य सुरक्षा यंत्र पहनने को लेकर लापरवाही बरतना मुख्य है। जबकि सड़क पर चंद पलों के भीतर उचित निर्णय लेने में असंतुलन की वजह से बड़े हादसे हो जाते हैं और उसके बाद ये कारक किसी के ज़िंदा बचने की रही सही उम्मीद ख़त्म कर देते हैं। यह बेवजह नहीं है कि अब सड़कों पर वाहन चलाने के मामले में नए सिरे से नियम सख्त करने, दो पहिया पर बच्चों के लिए हेलमेट अनिवार्य करने जैसे उपायों को अनिवार्य बनाने की बात उठ रही है। विडंबना यह है कि अगर कहीं नियमों के मुताबिक अमल को लेकर सरकार का आग्रह होता है तो वहाँ लोग अपनी ओर से इस हद तक लापरवाही बरतती हैं कि किसी की जान चली जाए। इसे यातायात को लेकर ज़रूरी प्रशिक्षण का अभाव कहा जा सकता है, लेकिन इससे ज़्यादा यह न केवल दूसरों के जीवन के प्रति बल्कि अपनी सुरक्षा को लेकर भी सजगता के अभाव का नतीजा है। स्टॉप।